Hello everyone, welcome back to my channel. So I hope कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आप अपने एग्जाम की प्रिपरेशन भी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। तो आज का जो हमारा न्यू टॉपिक है वो है sugarcaneleafhopper. इससे पहले हम लोगों ने राइस बग के बारे में बात की, जिसका अनदर नेम आपके सिलेबस में गूदी बग करके दिया है, लाइक गूंदी बग ऐसे लिखा हुआ था, ठीक है। तो वो सब हमने डन कर लिया है ऑलरेडी। हम बार बार बताते हैं कि bsc5thsemesterzoology के पेपर 1 में हमने 1 से 5 तक की यूनिट ऑलरेडी ख़त्म कर ली है। सिक्स्थ यूनिट की ये सेकेंड वीडियो है एंड एज वेल एज हमने पेपर सेकेंड के 3 यूनिट्स कंप्लीट कर लिए। After this we will continue from unit 4, okay, of paper second. तो आज पढ़ते हैं sugarcaneleafhopper. आप चैनल पर न्यू होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। I want to share something to you all that 9 of December को आ, मेरा बर्थडे आएगा एंड I want कि 9 ऑफ दिसंबर तक 30 के सब्सक्राइबर हो जाए। If you like, if you want to support me और if you just like my videos, my content and if I help you, तो आप इतना तो कर ही सकते हो कि 30 के मेरे बर्थडे तक करा दो। तो 9 of December is like my day and I want कि वो थोड़ा सा अच्छा हो और 30 के करा दो अगर हो जाए तो। वैसे मुझे लगता है कि अगर बोल दिया तो आप लोग करा दोगे, ठीक है। तो कोशिश करना कि शेयर कर दो और थोड़ा 30 के करा दो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, शुगर केन के बारे में पढ़ते हैं। बैक टू बैक वीडियोस देना थोड़ा सा मेरे लिए मुश्किल हो जाता है, आ, लेकिन हम अभी आने वाले दिनों में छठ आने वाला है तो वो चीज़ में हम थोड़ा बिजी हो जाएंगे। तो I like try to give you 2 videos और 3 videos in a day. Okay, I will try my best. Now देखिए, अगर हम अपने sugarcaneleafhopper की बात करें तो ये एक ऐसा पेस्ट है जो हमारे शुगर केन को हार्म करता है। This is injurious to our sugarcane. Like गन्ना होता है ना, उसको हार्म करता है, उसको नुकसान पहुंचाता है। तो सबसे पहले हम इनके खानदान के बारे में पढ़ते हैं कि भैया तुम्हारा फाइलम क्या है, क्लास क्या है, ऑर्डर क्या है, ठीक है। तो फाइलम जो इनका होता है वो होता है ऑर्थोपोडा। इंसेक्टा ये क्लास से बिलोंग करते हैं। ऑर्डर इनका हेमिप्टेरा है, हेमिप्टेरा, एंड जीनस इनका पायरिला है एंड मोस्ट पॉपुलर स्पीसीज है परप्यूसिला, ठीक है। ऑर्थोपोडा you all know कि जॉइंटेड फिट के बारे में हम यहाँ पे पढ़ते हैं, जिनके पैर थोड़े से जुड़े हुए होते हैं, तो जॉइंटेड फिट वाले यहाँ पे जितने भी इंसेक्ट होते हैं वो ऑर्थोपोडा में रखे जाते हैं, ठीक है। तो ये ऑर्थोपोडा से बिलोंग करते हैं, क्लास इनका इंसेक्टा है। अब देखिए मॉर्फोलॉजी की अगर हम बात करें तो पायरुला, Pyrilla perpusillaLife cycle का जो मॉर्फोलॉजी है वो हमने बहुत ही ज़्यादा क्रिस्टल क्लियर वाला जो एक होता है ना हलवा क्लियर, वो वाला हम आपके लिए नोट्स लेकर के आए हैं। तो बहुत ही कम में बहुत ज़्यादा बहुत अच्छा नोट्स आपको हम प्रोवाइड करेंगे। सुगरकेन इंसेक्ट Pyrilla जो है it is actually like आप इनको एक एडल्ट फॉर्म में देखोगे, एक निम्फ फॉर्म में देखोगे। जैसे आपने राइस बग को एक एडल्ट में देखा था, एक आपने वयस्क के रूप में देखा था, एक आपने निम्फ के रूप में देखा था, ठीक है। तो आपको यहाँ पे ये ध्यान रखना है कि जो अगर हमने आपसे ये कहा कि आप एडल्ट एंड निम्फ में डिफ्रेंशिएट कर दो, ठीक है, तो आपको ये ध्यान रखना है कि जो एडल्ट होता है ना, ये पहले ब्राउन कलर का होता है। जो होते हैं ना ये हल्के भूरे रंग के होते हैं, इनका शरीर काफ़ी मुलायम होता है। जो हमारे एडल्ट वन होते हैं उनकी बॉडी काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट होती है और इनके पास लॉन्ग स्टाउट, एक ऐसे लगेगा ना कि आपको चोच नुमा इनके ऊपर आपको स्ट्रक्चर दिखाई देगा, बीक भी आप इसको बोल सकते हो हेड के ऊपर। दिस इज़ द हेड, ठीक है, एंड ये जो रेड वाला है दिस इज़ योर चोच, ठीक है, ये आपको बीक लाइक नुमा आपको यहाँ पे स्ट्रक्चर दिखाई देगा हमारे एडल्ट में। वहीं अगर हम निम्फ की बात करें तो ये पक्का जो एकदम प्योर ब्राउन होता है ना, पूरे जो भूरे रंग होते हैं उस तरीके के आपको कलर में दिखाई देंगे। इनके पास दो फेदरी फिलामेंट होगा एंड इनके एंड में ये पाया जाएगा। जो फेदरी फिलामेंट है दो, वो कहाँ पाया जाएगा, इनमें एंड में पाया जाएगा। इंटरेस्टिंगली आप ये भी देखोगे कि आपके एडल्ट वन में विंग्स आ जाएंगे, ठीक है, क्या आ जाएंगे, जो विंग्स हैं वो आपके एडल्ट वन में आ जाएंगे। तो ये चीज़ें थोड़ी सी आपको डिफ्रेंशिएट करना चाहिए। आप जानते हो हमने आपको जो राइस बग पढ़ाया था तो वहाँ पर भी आपको बताया था। देखिए हमने बहुत हलवा क्लियर वाला नोट्स आपके लिए तैयार किया है। अगर हम बॉडी स्ट्रक्चर की बात करें इनकी, तो इनकी बॉडी स्ट्रक्चर काफ़ी ज़्यादा कॉम्पैक्ट होती है और टिपिकली फ्लैटेंड होती है, चिपटी हुई होती है, ठीक है, संघन होती है, कॉम्पैक्ट होगी। लाइक ना आपको इनके बॉडी स्ट्रक्चर में देख के लगे यार क्या ही समझूं, ऐसा फीलिंग आ जाएगा कि यार को क्या ही देखूं इसमें, ये इतनी कॉम्प्लेक्सिटी होती है ना कि आपको समझ ही नहीं आएगा कौन सा पार्ट कहाँ से जुड़ा है कौन सा नहीं जुड़ा है, ठीक है। तो वो वाला आएगा, बड़े कॉम्पैक्ट होते हैं, संघ होते हैं और प्लस ये टिपिकल फ्लैटेंड मतलब कि चपटे हुए इनकी बॉडी होती है, संरचना इनका जो शारीरिक संरचना है वो चपटा हुआ होता है। कलरेशन की बात करें तो वेरीड करते हैं और कभी-कभी, अ, क्या होता है ना कि ये कैमोफ्लॉज की भी जो, अ, अ, प्रवृत्ति है, जो नेचर है वो भी दिखाते हैं। जैसे कि अगर ये शुगर केन के ब्राउन वाले पार्ट पे रह रहे हैं तो वो ब्राउन हो जाएंगे, कभी-कभी ग्रीन वाले पार्ट पे रह रहे हैं तो ग्रीन हो जाएंगे। तो कैमोफ्लॉज इनमें, अ, दिखाई देता है। लेकिन अगर डेफिनेट कलर की बात करें, डेफिनेट निश्चित वाला जो रंग है इनका, तो एडल्ट जो वयस्क रूप है उसमें आप देखोगे हल्के भूरे रंग का, पहले ब्राउन कलर का देखोगे, एंड जो इनका, अ, निम्फ वाला स्टेज होता है वो पक्का जो भूरा रंग होता है उस तरीके से आपको दिखाई देगा, ठीक है। इनमें एंटीना पाए जाते हैं, अ पेयर ऑफ एंटीना पाया जाएगा। यूजुअली ये लॉन्ग होते हैं, सिलेंडर शेप के होते हैं, आमतौर पर लंबा और पतला होता है। विंग्स इसमें पाई जाती हैं, वेल डेवलप्ड होती हैं उड़ने के लिए, which may be held roof like over the body when at rest. और जो विंग है ये उड़ तो लेते ही हैं, लाइक मान लीजिए कि this is the body, okay, this is the central body, और जो विंग है वो कुछ इस तरीके से है। तो जब ये उड़ेंगे ना तो ये विंग ऐसे खुले रहेंगे, ठीक है, ये विंग ऐसे खुले रहेंगे जब ये उड़ेंगे तब। लेकिन जब ये रेस्ट करेंगे, जब ये आराम करेंगे, जब ये खा पी के आ जाएंगे, तो फिर ये जो विंग होगा ना, ये इनके ऊपर ऐसे रूफ की तरह बन जाएगा और इनकी बॉडी को क्या कर लेगा, ढक लेगा, ठीक है। तो एज अ रूफ की तरह भी ये काम आ जाते हैं। फिर इनमें एक माउथ पार्ट होता है। माउथ पार्ट भाई इनके अडाप्ट होता है किसके लिए, पियर्सिंग एंड सकिंग के लिए। पियर्सिंग मतलब क्या होता है भाई, छेदने और चूसने के लिए। छेदने मतलब क्या कि भाई जहाँ पर वो, आ, जो सैप इनका होता है ना, एक्चुअली में ये क्या करते हैं ना कि जो शुगर केन का सैप होता है, जो उसमें, आ, लाइक, आ, जूसी मटेरियल होता है ना जो हमारे शुगर केन का, उसको जा कर के ना ये क्या कर लेते हैं, पी जे पूरा का पूरा पी लेते हैं। और जब ये पी लेते हैं ना तो उसके बाद से शुगर केन बहुत वीक पड़ जाता है, इसीलिए बीमारी इसमें कॉज हो जाती है हमारे शुगर केन में। जब हम उसे कंज्यूम करते हैं तो फिर वो भी बीमार हो, मतलब इंसान भी बीमार हो जाता है। तो इनका माउथ भी भाई वही पियर्सिंग एंड सकिंग शेप का होगा और ये फीड करते हैं प्लांट के, अ, सैप पे, मतलब पौधे का जो रस होता है। और आपको पता है कि आप शुगर केन जो है उसमें कितना वाटरी सबस्टेंस होता है, ये चीज़ आपको भी पता है। तो भाई ऑब्वियस सी बात है कि वो हमारे पायरिला को भी पसंद है। बहुत लोगों का शुगर केन बहुत फेवरेट एक ड्रिंक होता है जो शुगर केन ड्रिंक है, तो जो हमारे पायरिला है उसे भी वो चीज़ें पसंद है। तो हमारा जो पायरिला का जो माउथ होता है वो इसी तरीके से अडाप्ट भी हुआ है कि वो पियर्सिंग एंड सकिंग शेप का होगा और वो जो हमारा प्लांट सैप है, जो पौधे का रस है, उसको बड़ी ही आसानी से अपने माउथ से क्या करेगा, पी लेगा, ठीक है। उसके बाद अगर इनके स्ट्रक्चर की बात करें तो देख, so they have four wing, ठीक है। This structure is the fore wing, okay, like same इसके ना इस साइड पे भी होगा, ठीक है। This is the fore wing and, uh, एक यहाँ पर होगा आपका हिंड विंग, ठीक है। ये हो गया हिंड विंग, ठीक, ऐसे आपको दिखाई देगा। फिर आपको बीच में इनके एक सेंट्रल बॉडी दिखाई देगी। This is the central body जो इनका एब्डोमेन है, जो हमने ऑरेंज कलर से बनाया है, this is the abdomen. Then उसके बाद से, uh, this is the antenna, okay, the yellow part is the antenna. Now जो आपको रेड पार्ट दिख रहा है दिस इज द आई, ठीक है। और उसके बाद let me choose another colour, this colour, this is the mid limb, this is hind limb and this is fore leg, ठीक है। तो लेग लाइक फोर लेग है इनमें, मिड लेग है एंड हिंड लेग है। और फिर हिंड लेग में आप टार्सल सेगमेंट्स देखोगे। सेगमेंट्स मतलब क्या कि जो हिंड लेग है वो आगे चल के क्या है, डिफ्रेंशिएट है first, second and third tarsal segment में, ठीक है। तो ये इनके बॉडी स्ट्रक्चर है। I hope कि आपको समझ में आया होगा। अब हम इनके लाइफ साइकिल की बात करेंगे, फटाफट बात करते हैं, ज़्यादा हम लोग ना, अ, घूमेंगे नहीं क्योंकि आपके सिलेबस में यही दिया हुआ है। देखिए एक बार हम ये चीज़ आपको बता दें, ये इनकी आंखें हैं, ठीक है, दिस इज़ द आई, Okay, and this is the snout structure that I was talking about कि ये एक इनका स्नाउट जैसा स्ट्रक्चर इनके माउथ वाले पार्ट से, this part is the mouth part, ये वाला, ये इनका मुंह वाला सिरा है और यहीं से इनके चोंच जैसे एक संरचना जो है वो बाहर निकली रहती है और साथ ही साथ यहाँ पर इनके आंखें भी लगी रहती हैं। ठीक है, तो ये कुछ स्ट्रक्चर है। और इनके अगर हम लाइफ साइकिल की बात करें तो जो शुगर केन की लाइफ साइकिल है ना, sugarcaneleafhopper की, जिससे हम Pyrilla perpusillaLife cycle कहते हैं, ये शुगर केन क्रॉप को अफेक्ट करता है। और एक हमने ब्रीफ ओवरव्यू आपको दिया हुआ है यहाँ पे लाइफ साइकिल का। सबसे पहले लाइफ साइकिल में आता है एग स्टेज। तो एग कौन ले करेंगी? जो हमारी फीमेल लीफ हॉपर होंगी, जो मादा लीफ हॉपर होंगी, वो गन्ने के लीफ पे, गन्नों की पत्तियों पे जा कर के अंडों को क्या करेंगी, ले करेंगी, अंडे देंगी। गन्नों की पत्तियों पे उन्होंने अंडे दे दिए। फिर कुछ पीरियड ऑफ इंक्यूबेशन के बाद, उष्मायन की अवधि के बाद जो एग होगा वो हैच करेगा। इंक्यूबेशन के बाद जो एग हो जाएगा वो फूट जाएगा। तो अंडे जैसे ही फूटेंगे उसमें से आपको निम्फ वाली स्टेज दिखाई देगी, जो कि काफ़ी छोटे होंगे, भूरे कलर के होंगे, डार्क भूरे कलर के होंगे, अभी उनमें विंग्स नहीं पाई जाएंगे। जो निम्फ होंगे वो स्मॉलर वर्जन होंगे हमारे एडल्ट लीफ हॉपर के, लेकिन इनमें फुल्ली डेवलप्ड विंग नहीं पाया जाएगा। अब भाई बच्चा है तो आदमी का ही ना, तो वो बच्चा आदमी की ही तरह दिखाई देगा। तो जो लीफ हॉपर है उसका बच्चा भी छोटा रहेगा तो वो उसी तरीके से दिखाई देगा ना, लेकिन उसमें जो विंग्स होंगी, जो पंख होंगी, वो अभी उतनी ज़्यादा विकसित नहीं होंगी, पूरी तरह से विकसित नहीं रहेंगी। ओके, बात करें अपने एडल्ट स्टेज की, तो after the egg and after incubation, हमने निम्फ देखा, एंड निम्फ के बाद हम देखेंगे कि कुछ समय बाद जो निम्फ होगा वो काफ़ी सारे माउल्ट में जाएगा, सेवरल माउल्टिंग की प्रोसेस होगी। ठीक है, वयस्क अवस्था तक पहुंचने के लिए, अ, निम्फ कई बार माउल्टिंग की प्रोसेस करेगा और एडल्ट sugarcaneleafhopper जब वो बन जाएगा तो उसके पास एक अच्छी खासी विकसित इनमें पंख पाई जाएंगी, जिसके, अ, हेल्प से जो हमारे निम, अ, जो एडल्ट वन होंगे अब वो फ्लाई कर पाएंगे, वो कूद पाएंगे, वो घूम पाएंगे एक्चुअली। और फिर वो क्या करेंगे, एक जगह से दूसरे जगह जा करके फिर same process male and female. अगर आपको देखते हैं कि मान लीजिए कि this one is the, like let me let me देखिए, this is one sugar cane, ठीक है, this is the second one, okay, this is the third one, this is the fourth one, okay. ये मान लीजिए हमने एक फील्ड बनाया and this is the leaf, this is the leaf of जो हमारा शुगर केन है वो, ठीक। अब देखिए हमारी फीमेल ने क्या किया ना, जो फीमेल लीफ हॉपर थी उसने क्या कर दिया, एग दे दिया हमारे, आ, इस वाले पे, एग दे दिया हमारे यहाँ फर्स्ट वाला, ये हो गया फर्स्ट Sugarcane, this is the first, this is second, this is third and this is fourth. तो फर्स्ट वाले पे क्या किया, जो फीमेल थी उन्होंने लेकर दिया एग। अब यहाँ से क्या होगा, कुछ देर माउल्टिंग के बाद ये बन जाएंगे निम्फ में, और निम्फ के बाद क्या होगा, आराम से ये बन जाएंगे विंग के साथ एडल्ट में, ठीक है। अब क्या होगा, ये उड़ करके जाएंगे इस पर, या मन किया तो इस पे चले जाएंगे, या मन किया इस पे चले जाएंगे। अब मान लीजिए इसके तरह और भी बहुत सारे होंगे, कुछ इसमें फीमेल होंगी, कुछ मेल होंगी। फिर ये यहाँ मान लीजिए ये मेल वाला गया है और ऑलरेडी यहाँ पर फीमेल भी प्रेजेंट है इस वाले फोर्थ वाले पे, तो फिर से क्या हो जाएगा, फिर से कॉपुलेशन होगा, फिर फर्टिलाइजेशन होगा, फिर जायगोट का फॉर्मेशन होगा, फिर से आपके निम्फ वगैरह बन जाएंगे, तो फिर से वही लाइफ साइकिल स्टार्ट हो जाएगी। और, अ, मेन चीज़ ये हो रही है कि इनकी लाइफ साइकिल में ना ये क्या करते हैं कि जो प्लांट होता है, जो प्लांट हमारे होते हैं, जो शुगर केन के प्लांट्स होते हैं, ये एक्चुअली में क्या करते हैं, अपना पूरा न्यूट्रिशन जो प्लांट का सैप होता है, जो प्लांट का रस होता है, पौधों का रस, उससे लेते हैं। तो जो सैप ले रहे हैं एक्चुअली में वही दिक्कत कर रहा है। भैया तुम जियो ना, तुम्हें कौन रोक रहा है जीने से, तुम अपनी लाइफ साइकिल कंप्लीट करो, हमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हाँ, जब तुम हमारी चीज़ों को नुकसान पहुँचाओगे तब दिक्कत आएगी। तो इनकी लाइफ साइकिल अगर ये आराम से जीते कूदते फांदते रहते, हमें कुछ नहीं फ़र्क पड़ रहा है। लेकिन जब ये उसी में से जिस प्लांट पे रह रहे हैं उसी प्लांट को हार्म कर रहे हैं, वहाँ से न्यूट्रिशन ले रहे हैं, एक्चुअली वो हार्म नहीं कर रहे हैं बट वो हमारे लिए हार्मफुल है तो हम उसे हार्म बोल रहे हैं। वो क्या कर रहे हैं, न्यूट्रिशन ले रहे हैं। देखिए सबसे पहले आपको हम बता दें कि हमारा कोई भी एनिमल कभी भी कोई दुश्मन नहीं होना चाहिए। हमें किसी भी एनिमल को किसी भी गन-, गलत नज़र से नहीं देखना चाहिए कि भाई ये तो गंदा है, इसने इसको खा लिया, इसने उसको खा लिया। किसी पे भी ऐसे तरस की भावना आपके अंदर नहीं आनी चाहिए अगर वो दूसरे को खा रहा है तो। क्यों? क्योंकि ये हमारे नेचर ने बनाया गया है कि food web and food chain आपने पढ़ा हुआ है। तो अपने न्यूट्रिशन के लिए हर एक ऑर्गेनिज्म अपना बेस्ट देगा और उसके लिए जो खाना बनाया गया है, भगवान ने बनाया है, वो उसे खाएगा। तो यहाँ पर जो sugarcaneleafhopper है वो एक्चुअली में खा नहीं रहा है, उसको, उसका कोई इंटेंशन नहीं है कि वो शुगर केन को ख़राब करे, वो अपना न्यूट्रिशन ले रहा है, बट बिकॉज कि वो न्यूट्रिशन ले रहा है और उसकी वजह से इन्फेक्शंस क्रिएट हो रहे हैं जो हमारे लिए गलत है, तो फिर हम उसे गलत बोल देते हैं, हम उसे पेस्ट बोल देते हैं। Because, because humans like consider you good और बैड एज देयर कन्वीनियंस, ओके। तो अपनी सुविधाजनक वो आपको अच्छा या बुरा बताते हैं। तो थोड़ा सा मतलब ज्ञान दे दिया। तो यहाँ पर जो हो रहा है ना कि वो जो फीड कर रहे हैं प्लांट सैप पे ना, केवल वही दिक्कत है, उसके अलावा कोई दिक्कत नहीं है। फिर ऐसे ही ये क्या करते हैं, अपनी जो साइकिल है उसको कंट-, अपना कंटिन्यू करते रहते हैं। अब ये जो पेस्ट होता है ये सिग्निफिकेंट डैमेज कॉज कर देता है हमारे शुगर केन क्रॉप को, और काफ़ी ज़्यादा मतलब अब जब रस ही नहीं रहेगा, जो प्लांट रस के लिए जाना जा रहा है अब उसमें रस ही नहीं रहेगा तो फिर आप क्या खरीदोगे उस शुगर केन को? नहीं खरीदोगे। अगर बड़े स्तर पे देखा जाए और बड़े काफ़ी सारे अगर शुगर केन को ये हार्म कर दे और उसमें रस ना रहे तो जूस वाले लोग उसे क्यों खरीदेंगे? जो लोग जूस बेच रहे हैं उसे क्यों खरीदेंगे जब उसमें जूस ही नहीं है हमारे शुगर केन में? तो, तो ये क्या होता है ना कि इकोनॉमिकली एक फार्मर को बड़ा ही गंदा इफेक्ट डाल देता है। इसीलिए इसे कंट्रोल करना भी हमारे लिए बहुत ज़्यादा क्या है, ज़रूरी है। ठीक है, तो इसको कंट्रोल करने के लिए हम लाइफ साइकिल पढ़ेंगे। दिस इज़ लाइक, देखिए ये एग है जो कि प्लांट के लीफ पे क्या कर दिया गया है, ले कर दिया गया है। फिर ये निम्फ में बदलेंगे कुछ इस तरीके से। फिर बहुत सारी मॉल्टिंग के बाद आप एक एडल्ट देखोगे जिसका ये आपको रूफ के तरह इनका wait, this is like roof की तरह आपको इनका विंग दिखाई देगा और ये एक आपको चोंच आगे की तरफ दिखाई देगी। इनका mouth piercing and sucking type का होगा। ठीक है, पेस्ट कंट्रोल, जैसा हमने बोला कि इन्हें कंट्रोल करना भी हमारे लिए ज़रूरी है। Controlling sugarcane leafhopper such as Pyrilla involve a combination of cultural, biological and chemical method. हमने कल भी आपको बहुत अच्छे नोट्स दिए थे हलवा क्लियर वाले, आज भी हम वही करने वाले हैं। आपको बहुत अच्छे स्ट्रेटजीज बताएंगे, चीज़ें बताएंगे कल से ही रिलेटेड, जो आपको थोड़ा सा रटना है। हम देखिए आपकी स्टडीज़ को बहुत ज़्यादा इजी बनाने की कोशिश करते हैं और उसी में हमारी ये भी कोशिश है कि हम आपको पिछले जो हमने राइस वर्क पढ़ाया है उससे काफ़ी सारे पॉइंट मिलते जुलते हम आपको यहाँ पर पढ़ाएंगे, जिससे अगर आपको एक भी पेस्ट कंट्रोल के लिखने के लिए आ जाए तो यहाँ पर अगर हम आठ बता रहे हैं तो चार आपको हम सेम ही बताएंगे सभी में, तो आप वो चार बिंदास लिख करके आओ। ठीक है, पहला है कल्चरल प्रैक्टिस, जैसे हमने कल आपको बताया था क्रॉप रोटेशन, सेम वही पॉइंट है क्रॉप रोटेशन। ओके, देखिए रोटेशन में हमने जैसे आपको बताया था कि आपको लाइफ साइकिल में ना थोड़ा सा गैप लेके आना पड़ेगा। लाइफ साइकिल लाइक प्लांट की जो एक प्लांटिंग का टाइमिंग है उसमें थोड़ा सा आपको क्या करना होगा, एक बीच में बैरियर लाना पड़ेगा। Like this is the field, okay, this is the field जहाँ पर आप क्या कर रहे हो, वेट काफ़ी बड़ा ही फील्ड बना दिया। मान लीजिए कि ये किसी रोहन का फील्ड है। अब ये रोहन क्या कर रहे हैं, रोहन लेकर के आ रहे हैं और शुगर केन के यहाँ पर पौधे लगा रहे हैं। ठीक है, तो पौधे इन्होंने लगा दिए, ठीक है भाई, सीडलिंग कर दी, प्लांटिंग कर दी, रोपड़ कर दिया पौधों का। अब दिक्कत क्या हो रही है कि ये इसी फील्ड में बार बार शुगर केन लगा रहे हैं। ठीक है, ये जो फील्ड हमने बनाया है इसी फील्ड में ये बार बार शुगर केन लगा रहे हैं। लाइक देखिए ये शुगर केन इन्होंने फर्स्ट ईयर में लगा दिया, ठीक है, यहाँ पर शुगर केन लगा दिया, ठीक, कुछ महीनों के लिए। अब शुगर केन आजकल आप देख रहे हो कि बारह महीने हो रहे हैं, ठीक। तो इस फील्ड में उन्होंने शुगर केन लगाया तो चार महीने के लिए लगा दिया, लाइक मान लीजिए जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल में लगा दिया, ठीक। अब क्या हो रहा है कि कटाई करने के बाद फिर अप्रैल में उन्होंने फिर से ले आकर के वहीं शुगर केन लगा दिया इसी फील्ड में जल्दी से, ठीक। फिर उन्होंने चार महीने बाद फिर लगा दिया इसी फील्ड में। तो दिक्कत ये हो रही है कि अगर मान लीजिए शुगर केन इस टाइम पे आया होगा, मान लीजिए sugarcaneleafhopper यहाँ पे आराम से उड़ रहा है इस टाइम पे, फर्स्ट वाले के टाइम पे ऐसे उड़ रहा है, ठीक। तो अब जब आप इसी फील्ड में दोबारा से लगा रहे हो शुगर केन, तो भी ये बिंदास यहाँ पड़ा हुआ है, वो फिर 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 आएगा, फिर से घूमेगा, फिर तीसरे बार में भी घूमेगा। लाइक उसको अपनी जगह चेंज करने की जरूरत क्या है जब उसको घर बिठाए सब कुछ मिल रहा है। तो, तो what you have to do कि जब आप फर्स्ट वाली कल्टीवेशन, जब फर्स्ट प्लांटिंग कर रहे हो और जब आप सेकेंड प्लांटिंग कर रहे हो, तो उसके बीच में आपको एक ऐसे क्रॉप को ले आकर के लगाना है, एक ऐसा क्रॉप लगाना है ना जिस जो उस sugarcaneleafhopper को बिल्कुल ना पसंद हो। अब यहाँ पर आपने एक ऐसा प्लांट रोहन ने लगा दिया कि भाई ये लीफ हॉपर जो है ना इसको ये जरा भी नहीं पसंद है, बहुत गंदा लगता है। तो वो क्या करेगा, अपना बोरिया बिस्तर लेके निकलेगा, कहेगा चलो भाई अब यहाँ से निकलते हैं। तो फर्स्ट वाला खाने के बाद जब वो देखेगा कि सेकंड हमारे खाने लायक है ही नहीं, तो फिर वो यहाँ से उड़ करके भागने की कोशिश करेगा और अपने आप पूरी की पूरी जो उनकी संख्या होगी वहाँ से निकल जाएगी। फिर आप सेकेंड टाइम पे लगाओगे तो पहले की तुलना में यहाँ पे संक्रमण होना और ख़राब होने के चांसेस लाइक वन परसेंट और टू परसेंट के होंगे। और यहाँ तो हंड्रेड परसेंट है कि भैया अगर तुम लगा रहे हो कंटिन्यूटी में तो फिर क्या हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट है कि तुम्हारा दूसरा और तीसरा क्रॉप भी ख़राब होगा अगर पहला ख़राब हुआ है तो। तो बीच में डिसकंटिन्यूटी मतलब कि बीच बीच में तुम्हें तोड़ना पड़ता है वो चेन, तब जा करके तुम अच्छे से क्या करोगे, क्रॉप लगा पाओगे। ठीक है, तो ये चीज़ हमने कल भी आपको समझाई थी कि राइस हो, हमारा कोई भी क्रॉप हो, उसके लिए आपको क्रॉप रोटेशन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, लेकिन वही बात है ना कि कई सारे इंसेक्ट काफ़ी ज़्यादा शरारती होते हैं, वो इस नेट को काट करके भी निकल लेंगे। तो फिर यही बात है कि यहाँ पे ये, ये थोड़ा सा रिस्की हो जाएगा, लेकिन हाँ लोग अपनी संतुष्टि के लिए नेट वगैरह भी लगा देते हैं। ओके, तो ये चीज़ आप कर सकते हो कि बहिष्कार, अ, बहिष्करण जल लगा, अ, जाल लगा दो आप, ठीक है, तो उससे आप मैकेनिकल कंट्रोल कर लोगे। केमिकल का नाम आ गया तो भाई इंसेक्टिसाइड द फेवरेट वन, लेकिन वही बात है कि सेलेक्टिव एंड टारगेट यूजेस ही होने चाहिए, तभी जाकर के वो आपको इफेक्टिव दिखाएगा। लाइक सेम बात है कि अगर आप sugarcaneleafhopper के लिए इंसेक्टिसाइड कोई भी केमिकल छिड़काव करवा रहे हो, स्प्रे करवा रहे हो कि sugarcaneleafhopper मर जाए, तो वही मरना चाहिए। उसके अलावा आपके प्लांट को कोई डैमेज नहीं होना चाहिए, साथ ही साथ वहाँ पर रह रहे प्रीडेटर्स को कुछ नहीं होना चाहिए, सॉइल को कुछ नहीं होना चाहिए, वाटर को कुछ नहीं होना चाहिए, अदर जो एनिमल्स वहाँ रह रहे हैं उन्हें कुछ नहीं होना चाहिए, क्योंकि पूरा का पूरा नेचर मिला करके आपका एक क्रॉप बनाता है। ठीक है, ऐसा नहीं है कि क्रॉप में केवल आप पानी दे दे रहे हो तो वो बहुत बड़ी बात हो जा रही है, नहीं, पूरा एक क्लाइमेट जो होता है, पूरे वहाँ के जो नेचर में चीज़ें रह रही होती हैं वो सब रिस्पॉन्सिबल हैं आपके एक अच्छे क्रॉप के लिए। तो इंसेक्टिसाइड का यूज़ आप तभी करोगे जब आपको उसके बारे में पूरा पता हो। तो आपको रिकमेंडेड एप्लीकेशन, रेट्स, टाइमिंग, इन सब के बारे में पता होना चाहिए। लाइक हमने कल आपको एक टर्म पढ़ाया था जुडिशली, ठीक है, विवेक पूर्वक आपको इसका यूज़ करना है इंसेक्टिसाइड का। इंसेक्टिसाइड के यूज़ करने से काफ़ी प्रभाव पड़ता है, लेकिन वही बात है कि इसका जुडिशली यूज़ करना है। मॉनिटरिंग क्या है भाई कि टाइम टाइम पे जा कर के आपको देखना पड़ेगा कि शुगर केन के कहीं किसी, आ, लीफ पे कोई लीफ हॉपर आकर के तो नहीं बैठ गया है, जो कि बहुत ज़्यादा टाइम खर्च करेगा। तो इसी वजह से अभी हम आपको आगे आईपीएम पढ़ाएंगे तो वहाँ पे आपको चीज़ें समझाएंगे। रेजिस्टेंट वैरायटी लेकर के आ जाओ, शुगर केन की ऐसी वैरायटी लेके आ जाओ जो शुगर केन, अ, जो लीफ हॉपर है उसको पसंद ही ना आए। लाइक कल भी हमने एग्जांपल दिया था आपको कि अगर आप बर्गर लवर हो और जो आपका नॉर्मल बर्गर है उसमें केवल से केवल आपके सैलड पड़ रहे हैं और कुछ टिकिया पड़ रही है और ब्रेड है, केचप है, तो ये चार चीज़ों से आपका बर्गर तैयार हो जा रहा है और वो आपका अगर फेवरेट है और कोई तीसरा इंसान आकर के आपको उसी बर्गर में चीज़, मेयो, केचप, फिर फलान ढिमकान पचास चीज़ उसमें सब कुछ डाल के दे दे, तो भले उसने मॉडिफाई कर दिया लेकिन आपको वो पसंद नहीं आएगा, क्योंकि आपकी जो पसंद है वो एक नॉर्मल सा बर्गर है, वो फैंसी पचास चीज़ वाला नहीं है। तो सेम चीज़ जो लीफ हॉपर है वो भी करता है, उसका जो नॉर्मल सा जो नेचुरल वाला है का टेस्ट है वो नेचुरल गन्ने वाला ही वो खाएगा। वो कोई भी वैरायटी ऐसी नई जो वैरायटी बनाई जा रही है यूज़ करके उसके वो अपोज रहेगा। तो ऐसी वैरायटी लेकर के आइए जो लीफ हॉपर को पसंद ही ना हो और वो जा कर के खाए ही ना, जब खाएगा नहीं तो आक्रमण कहलाएगा नहीं, ठीक है। तो रेजिस्टेंट वैरायटी का यूज़ कर सकते हो। फिर सिस्टमिक इंसेक्टिसाइड का यूज़ कर सकते हो जिसमें लॉन्ग लॉन्गर टर्म कंट्रोल होता है, being absorbed into the plant tissue, soil में एब्जॉर्ब किया जाता है। तो ये तो मत ही करो भाई, सिस्टमेटिक मत ही करो, लेकिन अच्छा होता है, सिस्टमिक भी होता है, लॉन्गर टर्म कंट्रोल के लिए बहुत अच्छा होता है। जब आप एक ही फील्ड में एक ही चीज़ लगा रहे हो, एक ही क्रॉप बार बार लगा रहे हो ना, तो वहाँ के लिए सिस्टमिक इंसेक्टिसाइड ज़्यादा अच्छा होता है। अर्ली हार्वेस्ट मतलब ये कि शुगर केन जैसे ही आपको लगे कि थोड़ा सा बड़ा हो गया है तो आप उसकी कटाई कर लो, ज़्यादा दिनों तक मत रुके रहो कि लीफ हॉपर आकर के आक्रमण कर लें, ठीक है। तो दीज आर सम वेज जिसे कि आप बहुत ही अच्छे से इसका पेस्ट कंट्रोल कर सकते हो। उसके अलावा इंटीग्रेटेड पेस्ट कंट्रोल, जो इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट है उसकी अप्रोच से आपको ये बताया जाता है कि आप एक लाइक केवल से केवल कल्चरल प्रैक्टिसेस मत करें, साथ ही साथ कल्चरल में आप क्रॉप रोटेशन कर रहे हैं तो क्रॉप रोटेशन भी करें, उसी के साथ आप जो भी क्रॉप की कटाई कर रहे हैं उसी टाइम पे जो भी वेस्ट मटेरियल है उसे जला दीजिए, वीड हटा दीजिए, फिर उसी टाइम आप अपने नेट्स को भी लगाइए, हो सके तो थोड़े बहुत इंसेक्टिसाइड का छिड़काव करवा दीजिए। तो कुल मिलाकर के बहुत सारे लाइक आपके मल्टीपल्स जो वेज हैं उनको मिलाइए और फिर जा कर के एक निष्कर्ष निकालिए। तो यहाँ हमने आपको एक एक करके आठ तरीके बताए हैं, तो आईपीएम में आपको बताया जाएगा कि आप पाँच से छः तरीके एक ही साथ कर लो तो वो आपको ज़्यादा इफेक्टिव जो है वो बताए, मतलब रिजल्ट दिखाएगा। It important, it's important to tailor strategies to local condition and consider potential impact on on non targeted organism and the environment. आप तीन चार चीज़ें ऐसी चीज़ें करना जो तुम्हारे अनदर इन्वायरमेंट, अनदर जो आपकी सराउंडिंग नेचर है उसको अफेक्ट ना करे, ठीक है। तो इसी वजह से आप देखते हो कि केमिकल वगैरह का यूज़ सख्त मना होता है। काफ़ी सारे जो पेस्टिसाइड इंसेक्टिसाइड हैं दे आर बैंड बिकॉज कि उनका बहुत गलत इफेक्ट हमारे एक्वेटिक लाइफ पे भी पड़ रहा था, सॉइल पे तो पड़ ही रहा था और हमारे न्यूट्रिशन जो वैल्यू है उस पर भी काफ़ी ज़्यादा पड़ रहा है। तो इसी वजह से आपको थोड़े कल्चरल, बायोलॉजिकल जो एक नेचुरल चीज़ें हैं उस पर ध्यान दे करके आप क्रॉप रोटेशन वगैरह ये सारी चीज़ें करवाओ, आपका सभी पेस्ट कंट्रोल हट जाएगा, ठीक है। उसके बाद कंसल्ट कर लो, अगर आपको कोई भी दिक्कत आ रही है तो उसका कंसल्ट कर लिए। लोकल जो एग्रीकल्चर है, एक्सपर्ट हैं, एक्सटेंशन सर्विसेज हैं, उनसे जाकर के आप गाइडेंस लीजिए कि हमारे रीजन में ये दिक्कत आ रही है, इतना आक्रमण हो रहा है, कैसे हम इसे सही करें। तो इसका कंसल्टेशन आप लोकल एग्रीकल्चर जो एक्सपर्ट्स होते हैं, जो कृषि विशेषज्ञ होते हैं, उनसे जाकर के आप ले सकते हो, ठीक है। तो these are some important point regarding your pest control. I hope कि आपको ये वीडियो भी पसंद आई होगी। तो that's all about the today's video. We are done with the rice bug and sugarcane leafhopper. Okay, तो आई होप कि आप नाइन्थ ऑफ दिसंबर तक थर्टी के सब्सक्राइबर करा दोगे। थोड़ा सा मेरी बात का मान रख लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care, be happy, bye bye.